नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। वहीं बिहार में भी मामले बेकाबू होते नजर आ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल दो हज़ार एक सौ चौहत्तर नए मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या दो लाख छिहत्तर हज़ार चार पर पहुंच चुकी है। वहीं सबसे ज़्यादा प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो पटना में छः सौ इकसठ मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही गया में एक सौ इक्यानवे और वहीं भागलपुर में एक सौ तिरसठ मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले 24 घंटे में ठीक हुए मरीजों की बात करें तो कुल 318 मरीज ठीक हुए हैं और अब ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख पैंसठ हज़ार अड़तालीस पर पहुंच गई है। बिहार में रिकवरी दर में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं बिहार में वर्तमान समय में रिकवरी दर की बात करें तो यह दर छियानवे दशमलव जीरो तीन प्रतिशत पर पहुंच गई है, जो कि पिछले दिन के 24 घंटे में जारी किए गए रिपोर्ट के अनुसार जीरो दशमलव छः पाँच प्रतिशत कम है। इसके साथ ही अब बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या नौ हज़ार तीन सौ सत्तावन पर पहुंच चुकी है। ज्ञात हो जारी किए गए आंकड़े दो करोड़ तैंतालीस लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ तीस सैंपल की जांच के बाद जारी किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में नब्बे हज़ार सात सौ इक्यावन सैंपल की जांच की गई है। वहीं बिहार में कुल जान गंवाने वालों की संख्या की बात करें तो मामले पंद्रह सौ अंठानवे पर पहुंच चुके हैं। और वहीं अब अगर हम जिलेवार कोरोना प्रभावितों की संख्या की बात करें तो अररिया में 25, अरवल 27, औरंगाबाद 19, बांका 13, बेगूसराय 15, भागलपुर एक सौ तिरसठ, भोजपुर 50, बक्सर 25, दरभंगा 24, गया एक सौ इक्यानवे, गोपालगंज 26, ईस्ट चंपारण 19, जमुई 18, जहानाबाद तिहत्तर, कैमूर 11, कटिहार 9, खगड़िया 9, किशनगंज 29, लखीसराय 7, मधेपुरा 16, मधुबनी 15, मुंगेर 70, मुजफ्फरपुर 106, नालंदा में तिरपन मामले हैं। वहीं नवादा में 35, पटना छः सौ इकसठ, पूर्णिया अंठावन, रोहतास बावन, सहरसा उनचालीस, समस्तीपुर अंठावन, सारण इकहत्तर, शेखपुरा सत्रह, शिवहर सात, सीतामढ़ी चौबीस, सिवान छत्तीस, सुपौल सत्रह, वैशाली तेईस और वहीं वेस्ट चंपारण में चौंतीस मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बाकी ऐसे उनतीस संक्रमित हैं जो कि दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनका सैंपल बिहार के ही अलग अलग जिलों में कलेक्ट किया गया है। कोरोना के मामलों में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, सतर्क रहने की सख्त ज़रूरत है। ध्यान रहे, वैक्सीन लेने के साथ साथ सतर्क रहने की भी ज़रूरत है, इसलिए मास्क ज़रूर पहनें, दो गज की दूरी का भी पालन ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।